Welcome to GK GS with Manish sir. आज 12 मार्च 2023 है और आज की जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और इस वीडियो का पीडीएफ टेलीग्राम पे मिलेगा और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आज का पहला प्रश्न है, महिला न्यायाधीशों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है साथियों? तो यह मनाया गया है 10 मार्च को साथियों। अब इस महीने में और कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए हैं? तो विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस 1 मार्च, शून्य भेदभाव दिवस 1 मार्च, विश्व सीग्रास दिवस 1 मार्च, विश्व वन्यजीव दिवस 3 मार्च, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस 4 मार्च को मनाया गया। विश्व मोटापा दिवस कब मनाया गया? तो 4 मार्च को मनाया गया। जन औषधि दिवस कब मनाया गया? तो 7 मार्च को मनाया गया जन औषधि दिवस। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया गया? 8 मार्च को। साथियों, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2023 का थीम क्या था? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। नो स्मोकिंग डे कब मनाया गया? तो 8 मार्च को मनाया गया। और विश्व किडनी दिवस कब मनाया गया? तो ये भी साथियों आपका 10 मार्च को मनाया गया। अब अगला प्रश्न है आपका, सेमीकंडक्टर पर किस देश ने भारत के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो अमेरिका ने सेमीकंडक्टर पर भारत के साथ साथियों समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है साथियों। अब अमेरिका ने किया है साथियों, तो अमेरिका की राजधानी क्या है? वॉशिंगटन साथियों। जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो साथियों। इजराइल की राजधानी क्या है? जेरूसलम। और जर्मनी की राजधानी क्या है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अमेरिका के राष्ट्रपति है जो बाइडन और अमेरिका के उपराष्ट्रपति कौन है? तो कमला हैरिसन है। साथियों, टाइगर ट्रंप अभियान ये भारत और अमेरिका के बीच होता है। उनचासवीं समांतर रेखा अमेरिका और कनाडा के बॉर्डर पे स्थित है साथियों। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? रॉबर्ट पियरी था, यह अमेरिका का था। चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो नील एंगस्ट्रॉम था। कौन साथियों? तो नील एंगस्ट्रॉम था। संविधान लिखने वाला प्रथम देश अमेरिका है। और ताजे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो सुपीरियर झील है जो अमेरिका में स्थित है। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में किस राज्य सरकार ने महिलाओं को अधिक अवसर देने के लिए चौथी महिला नीति पेश करने की घोषणा की है साथियों? तो महाराष्ट्र ने साथियों महिलाओं को अधिक अवसर प्रदान करने के लिए चौथी महिला नीति पेश करने की घोषणा की है साथियों। अब साथियों इस महिला नीति से फायदा क्या होगा साथियों? तो मुख्यमंत्री जो महाराष्ट्र के हैं एकनाथ शिंदे ने विधानसभा में घोषणा की है कि राज्य में प्रत्येक पुलिस स्टेशन में स्तनपान कराने वाले माताओं के लिए हिरकानी कक्ष शुरू किया जाएगा। और दूसरा साथियों बताया गया है कि नई सड़क पर हर 50 किलोमीटर के बाद महिलाओं के लिए शौचालय बनाया जाएगा। और इस तरह के साथियों कई लाभ साथियों इस चौथी महिला नीति के तहत साथियों बताया गया है साथियों। अब महाराष्ट्र ने किया है तो महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? मुंबई। महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? रमेश बैस। साथियों झारखंड के नए गवर्नर कौन बने हैं? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे और महाराष्ट्र में राज्यसभा 19 है और लोकसभा 48 है। साथियों महाराष्ट्र में है औरंगाबाद, जिसका नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा अब? तो छत्रपति संभाजी नगर कर दिया जाएगा। और महाराष्ट्र में ही साथियों उस्मानाबाद, इसका नाम बदलकर धाराशिव किया जाएगा। क्या किया जाएगा? धाराशिव। साथियों महाराष्ट्र में है चंदोली नेशनल पार्क, लोनार वन्यजीव अभ्यारण्य, गढ़चिरौली वन्यजीव अभ्यारण्य और मुक्ताई भवानी वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो महाराष्ट्र में है साथियों। और सार्वजनिक शौचालय की स्थिति को सुधारने के लिए राइट टू पी अभियान की शुरुआत किसने की है? तो महाराष्ट्र ने की है। चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? तो महाराष्ट्र है साथियों। साथियों भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। न्यूयॉर्क कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी न्यायाधीश कौन बनेंगे? तो अरुण सुब्रमण्यम बनेंगे साथियों। कौन बनेंगे? अरुण सुब्रमण्यम साथियों। साथियों अजय बंगा साथियों किसके चेयरमैन बने हैं? अजय बंगा। और साथियों अरुणा मिलर जो साथियों है भारतीय मूल की कोई राज्य अमेरिका का है जहां की साथियों प्रशासक बनी है, तो कौन से राज्य की प्रशासक बनी है? अब अगला प्रश्न है आपका, as good as my world नामक पुस्तक के लेखक कौन है साथियों? तो के एम चंद्रशेखर हैं as good as my world के साथियों पुस्तक के लेखक। अब इस बैक वाले ईयर में और इस ईयर में कौन कौन से महत्वपूर्ण पुस्तक आए हैं? तो टॉम्ब ऑफ सैंड रेत की समाधि के लेखक है Geetanjali Shree. A nation to protect पुस्तक के लेखक है प्रियम गांधी मोदी। उड़ान एक मजदूर बच्चे की पुस्तक के लेखक है मिथिलेश तिवारी। Will power पुस्तक के लेखक कौन है? तो सोजन मरीन है। City of joy and freedom at midnight के लेखक है डायनामिक लैपियर। विक्ट्री सिटी पुस्तक के लेखक कौन है? सलमान रुश्दी है साथियों, याद रखना। विक्ट्री सिटी किसके द्वारा लिखा गया है? तो सलमान रुश्दी के द्वारा। Mundaka Upanishad the gateway to in eternity नामक पुस्तक लेखक कौन है? तो डॉक्टर कर्ण सिंह है साथियों। कौन है? तो डॉक्टर कर्ण सिंह। अब अगला प्रश्न है आपका, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2023 के अवसर पर किस राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने महिलाओं के लिए एक नया स्वास्थ्य कार्यक्रम आरोग्य महिला शुरू किया साथियों? तो तेलंगाना ने साथियों आरोग्य महिला शुरू किया है। और किस दिवस के अवसर पर साथियों? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर साथियों। तो साथियों अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया गया, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। और आपको बताना है कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी और माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में साथियों। अब यह आरोग्य महिला साथियों यह है क्या? तो इस कार्यक्रम के तहत प्रत्येक मंगलवार को शुरू में 100 स्वास्थ्य केंद्र में महिलाओं की जांच की जाएगी साथियों, उन्हें मुफ्त में दवाई उपलब्ध की जाएगी साथियों। यही साथियों है इस कार्यक्रम का उद्देश्य। अब यह तेलंगाना में शुरू किया गया है, तो तेलंगाना की राजधानी क्या है? हैदराबाद, और हैदराबाद है मूसी नदी के किनारे। तेलंगाना की स्थापना कब हुई? 2 जून 2014 को हुई। तेलंगाना के गवर्नर है तमिलसाई सौंदरराजन और यही तेलंगाना के प्रथम गवर्नर भी है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन है? तो के चंद्रशेखर राव हैं तेलंगाना के मुख्यमंत्री और यही तेलंगाना के प्रथम मुख्यमंत्री भी हैं। पाक कला का शहर यूनेस्को के द्वारा हैदराबाद को साथियों घोषित किया गया है और यूनेस्को की स्थापना कब हुई, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। पहला वानिकी विश्वविद्यालय तेलंगाना में बना है। बोनालू महोत्सव तेलंगाना में मनाया जाता है। दुनिया का पहला real time gold ATM Hyderabad में साथियों बनाया गया है। और कानूमा त्यौहार कहाँ मनाया गया? तेलंगाना में। अर्थात तेलंगाना में दो त्यौहार मनाया गया, कानूमा त्यौहार और साथियों बोनालू त्यौहार साथियों। अब अगला प्रश्न है, सिटी इंडेक्स 2023 के अनुसार 9 महिला अरबपतियों के साथ भारत का स्थान कितना है साथियों? तो भारत का स्थान पांचवा है साथियों। कितने महिला अरबपतियों के साथ? तो 9 महिला अरबपतियों के साथ साथियों। अब साथियों भारत का स्थान पांचवा है तो प्रथम स्थान पे कौन है? तो अमेरिका है साथियों। अमेरिका प्रथम स्थान पर है 92 महिलाओं के साथ साथियों, यानी कि 92 अरबपति महिलाओं के साथ साथियों। और चीन दूसरा है 46 अरबपति महिलाओं के साथ साथियों, चीन दूसरे स्थान पर है साथियों। अब अगला प्रश्न है आपका, चीन के तीसरे राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो शी जिनपिंग बने हैं फिर से चीन के तीसरे राष्ट्रपति साथियों। अब साथियों चीन की विधायिका नेशनल पीपुल्स कांग्रेस ने इन्हें अर्थात किन्हें तो शी जिनपिंग को तीसरे कार्यकाल की पुष्टि के लिए साथियों मतदान किया है। अब साथियों चाइना, तो चाइना की राजधानी क्या है? बीजिंग, और चाइना की करेंसी है रेनमिनबी।
ई कचरे के उत्पादन में पहला स्थान पर कौन है? तो चाइना है साथियों। प्लास्टिक कचरे में टॉप पे कौन है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। स्कूल के विदेशी पाठ्यक्रम के शिक्षण पर रोक लगाने की घोषणा की है चाइना ने। और चीन की सीमा सबसे ज्यादा देश अर्थात चौदह देशों से लगती है। और हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला देश कौन बना है? तो चाइना बना है। साथियों, आपने चीन के दीवार का नाम सुना होगा, तो चीन के दीवार को किसने बनवाया था, आज आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। अब अगला प्रश्न है आपका, किस भारतीय राज्य ने सबसे अधिक संख्या में हस्तलिखित नोट्स के लिए Guinness world record hall of fame में प्रवेश किया है साथियों? तो असम ने साथियों सबसे अधिक संख्या में हस्तलिखित नोट्स के लिए Guinness world record hall of fame में साथियों प्रवेश हुआ है। तो अब साथियों असम हुआ है तो असम की राजधानी क्या है? दिसपुर है। असम के गवर्नर कौन है? गुलाब चंद्र काठियारा। और असम के मुख्यमंत्री कौन है? तो हेमंत बिस्वा शर्मा है। असम में राज्यसभा सात है और लोकसभा चौदह है। मानस राष्ट्रीय उद्यान, नमेरी राष्ट्रीय उद्यान, राजीव गांधी औरंग राष्ट्रीय उद्यान, जिसका नाम हो गया है अब औरंग राष्ट्रीय उद्यान, चक्रशिला वन्यजीव अभ्यारण्य, नामबोर वन्यजीव अभ्यारण्य, देहिंग पटकई राष्ट्रीय उद्यान, पोवा वन्यजीव अभ्यारण्य, रायमोना राष्ट्रीय उद्यान, ये साथियों कहाँ पर है? तो असम में है साथियों। और काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाला गेंडा के लिए प्रसिद्ध है और ये कहाँ पर है? तो असम में है। गोपीनाथ बारदोली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा असम के गुवाहाटी शहर में है। Doctor Bhupen Hazarika cricket stadium Guwahati में है। विश्व का सबसे बड़ा साथियों, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप जो है वो मांजुली है, जो ब्रह्मपुत्र नदी पर जोरहट में स्थित है साथियों। साथियों विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? तो मांजुली, जो ब्रह्मपुत्र नदी पर जोरहट नामक स्थान पर स्थित है। और विश्व का सबसे छोटा नदी द्वीप कौन सा है? तो उमानंदा है, जो गुवाहाटी में है साथियों। विश्व का सबसे बड़ा सड़क पुल साथियों, उसका नाम क्या है? तो भूपेन हजारिका सेतु है। क्या नाम है? भूपेन हजारिका सेतु, जिसकी लंबाई है 9.15 किलोमीटर और यह ब्रह्मपुत्र की सहायक लोहित नदी पर बनी है। अर्थात अगर मैं आपसे पूछूं कि विश्व का सबसे बड़ा सड़क पुल साथियों कहाँ बना हुआ है, तो साथियों यह असम को अरुणाचल प्रदेश से जोड़ती है और यह लोहित नदी पर बनी हुई है और लोहित नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है साथियों। अब अगर पूछे आपसे कि भारत का सबसे लंबा सड़क रेल पुल कौन है साथियों, सड़क रेल साथियों अर्थात सड़क भी है और रेल भी है साथियों, यह है बोगीबिल ब्रिज, जिसकी लंबाई है 4.94 किलोमीटर साथियों, और यह भी असम को अरुणाचल प्रदेश से जोड़ती है और यह साथियों ब्रह्मपुत्र नदी पर बना है।
अब अगला प्रश्न है आपका, golden city gate tourism award समारोह किस देश में आयोजित किया गया है? तो साथियों जर्मनी में आयोजित किया गया है golden city gate tourism award साथियों। अब जर्मनी में साथियों यह आयोजन किया गया है। तो हॉकी वर्ल्ड कप 2023 किस देश ने जीता? तो जर्मनी ने जीता साथियों। अब हॉकी, तो साथियों हॉकी के बारे में मैंने आपको कई बार बताया है, आज आपको बताना है साथियों कमेंट बॉक्स में हॉकी के बारे में साथियों। अब जर्मनी की राजधानी क्या है? बर्लिन है। जर्मनी की करेंसी क्या है? यूरो। जर्मनी के राष्ट्रपति कौन है? तो फ्रैंक वाल्टर स्टेनमेयर। और जर्मनी के चांसलर कौन है? तो ओलाफ स्कोल्ज जर्मनी के साथियों चांसलर हैं। अब साथियों महत्वपूर्ण रेखा है, बॉर्डर लाइन है, उसको देखते हैं। रेडक्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच है। हिंडनबर्ग रेखा जर्मनी और पोलैंड के बीच है। ऑडर निस रेखा पोलैंड और जर्मनी के बीच है। सिग्रिड रेखा साथियों जर्मनी और फ्रांस के बीच है। मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच है। अड़तीसवीं समांतर रेखा उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच है। मैगिनोट रेखा जर्मनी और फ्रांस के बीच है। उनचासवीं समांतर रेखा अमेरिका और कनाडा के बीच है। मैन रहीम रेखा रूस और फिनलैंड के बीच है। डुरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है। और मेडिसिन रेखा कनाडा और अमेरिका के बीच है साथियों। किसके बीच है? तो कनाडा और अमेरिका के बीच कौन सी रेखा है? तो मेडिसिन रेखा है साथियों। साथियों जर्मनी और पोलैंड के बीच कौन सी रेखा है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों, मैंने भी तुरंत बताया है साथियों। तो ये था साथियों आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। मैंने कल आपसे तीन महत्वपूर्ण प्रश्न किया था कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 8 मार्च को मनाया जाता है। दूसरा था आपका कि हाल ही में जारी चुनावी लोकतंत्र सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? डेनमार्क रहा है। और तीसरा प्रश्न था आपका कि मेघालय के नए मुख्यमंत्री कोनार्ड संगमा निम्नलिखित में किस राजनीतिक दल से संबंधित है साथियों? तो साथियों ये नेशनल पीपुल्स पार्टी अर्थात एनपीपी से साथियों संबंधित है कोनार्ड संगमा। और आज का आपका प्रश्न है जिसका जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में, नो स्मोकिंग डे कब मनाया जाता है? दूसरा प्रश्न आपका है रामचंद्र पौडेल किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? और तीसरा प्रश्न आपका है निसार सैटेलाइट मिशन इसरो और किस स्पेस एजेंसी का एक संयुक्त उपकरण है? तो इस तीनों प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। तो ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।